स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग सॉल्व करेंगे सम एप्लीकेशंस ऑफ Trigonometry की एक्सरसाइज 9.1 से क्वेश्चन नंबर 12। इस क्वेश्चन में हम लोगों को दिया है from the top of a 7 metre high building the angle of elevation of the top of a cable tower is 60 degree and the angle of depression of its foot is 45 degree, then determine the height of the tower. तो क्वेश्चन में बोला गया है कि एक building है और एक cable tower है। तो building को हम लोगों ने फिगर में ए बी से रिप्रेजेंट किया है, वहीं दूसरी तरफ सी डी से हम लोगों ने टावर को रिप्रेजेंट किया है और इस टावर की हाइट हम लोगों को फाइंड करनी है। ठीक, अब क्वेश्चन में दिया है कि इस building के टॉप से यानी कि पॉइंट ए से इस टावर के टॉप का यानी कि पॉइंट सी का, सो इस पॉइंट से इस पॉइंट का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो कितना है, 60 डिग्री, और इसी पॉइंट से टावर के फुट का जो एंगल ऑफ depression है वो 45 डिग्री का है। तो टावर की हाइट फाइंड करो, मीन्स हम लोगों को सी डी की लेंथ फाइंड करनी है। अब सी डी की लेंथ कैसे फाइंड कर सकते हैं? अगर हम लोग सी ई की लेंथ निकाल लें और ई डी की लेंथ निकाल लें, दोनों लेंथ्स को प्लस कर देंगे तो वो लेंथ होगी किसकी, सी डी की, और यही हाइट होगी किसकी, टावर की। ठीक है, अब चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। अब क्योंकि ये building है जिसकी हाइट कितनी है, 7 मीटर है, अगर ये 7 मीटर है तो ये भी क्या होगा, 7 मीटर होगा, 7 मीटर। सो ई डी की लेंथ कितनी है, 7 मीटर है। अब ये एंगल 45 डिग्री का है तो ये एंगल भी कितने डिग्री का होगा, 45 डिग्री का होगा, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। ठीक है, अब आते हैं हम लोग इस ट्राइंगल पर। इस ट्राइंगल में हम लोग देखें तो ये साइड हम लोग को गिवन है, ये एंगल है जिसके कॉन्टेक्स्ट में हम लोग बातें कर रहे हैं। सो इस एंगल के कॉन्टेक्स्ट में बातें करें तो ये परपेंडिकुलर है और ये साइड हम लोगों को फाइंड करनी है। ये साइड क्यों फाइंड करनी है, क्योंकि ये साइड किसके इक्वल है, ए ई के इक्वल है, और ए ई का यूज़ करके हम लोग सी ई फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो हमें क्या फाइंड करना है, बी डी की लेंथ फाइंड करनी है। इस ट्राइंगल का यूज़ कर रहे हैं और ये परपेंडिकुलर है तब, और ये बेस है। कौन सा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो लगा सकते हैं, टेन लगा सकते हैं, लगा देते हैं। So in right triangle which one, A B D, angle कितना है 45, so tan 45 equal to perpendicular मतलब A B upon base, base क्या है बी डी। अब टेन 45 की वैल्यू होती है 1, पुट कर देते हैं। ए बी की लेंथ हम लोगों को पता है कितना, 7 मीटर, तो 7 पुट किया upon B D, B D को इसके साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए मतलब ट्रांसपोज, तो बी डी को जब 1 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा B D equal to 7, और हम लोग देख रहे हैं कि बी डी ही किसके इक्वल है, ए ई के इक्वल है, so this equal to A E, और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो इसको इक्वेशन नंबर 1 कंसीडर कर लेते हैं। अब आ जाते हैं हम लोग इस ट्राइंगल में। So now in right triangle C E A. Okay, अब इस ट्राइंगल में हम लोग इस एंगल के बारे में बात कर रहे हैं और हम लोगों के पास में ये साइड है, सो एंगल के साथ में जुड़ी हुई साइड है तो ये क्या है अपने आप में बेस है, और इसके सामने वाली साइड हम लोगों को फाइंड करनी है, मीन्स हम लोगों को परपेंडिकुलर फाइंड करना है। तो यहाँ भी कौन सा Trigonometric रेशियो लगा सकते हैं, टेन। तो यहाँ एंगल कितना है 60, तो लिख सकते हैं tan 60 degree equal to perpendicular means C E upon base, base का मतलब ए ई, ठीक है। टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री, पुट कर देते हैं। सी ई हम लोगों को फाइंड करना है और ए ई की हम लोगों को लेंथ पता है कितना, 7 मीटर, तो पुट किया। अब 7 को ट्रांसपोज कर दीजिए, मल्टीप्लाई करेगा, तब सी ई इक्वल टू कितना हो गया, सेवन रूट थ्री मीटर। ये हम लोगों की इक्वेशन नंबर 2 हो जाती है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हमें फाइंड क्या करना है, हम लोगों को सी डी की लेंथ फाइंड करनी है। देयरफॉर सी डी की लेंथ फाइंड कैसे कर सकते हैं, हम लोग सी ई और ई डी दोनों को प्लस करना है, दोनों लेंथ्स को, तो क्या मिलेगी, लेंथ मिल जाएगी सी डी की। So C D equal to C E plus E D. अब देखो सी ई हम लोगों ने ऑलरेडी फाइंड किया है कितना, सेवन रूट थ्री, ठीक है, तो यहाँ पे पुट किया seven root three plus E D हम लोगों को पता है कितना, 7 मीटर, तो यहाँ पे हम लोगों ने 7 पुट किया। अब देखिए दोनों ही टर्म्स में क्या कॉमन है, सेवन, सेवन कॉमन ले लेते हैं, तब ब्रैकेट में क्या रहेगा, रूट थ्री प्लस यहाँ से तो 7 कॉमन आ गया, तो ये हो गया 1। सो यही क्या है, हाइट है किसकी, इस टावर की। Therefore, therefore the height of tower is 7 into root three plus one metre, और यही आंसर है हम लोगों का। आई होप स्टूडेंट्स क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाकी के क्वेश्चंस के लिए आप मेरी प्लेलिस्ट में चले जाइए। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी अपलोड किए हैं। फिर से आता हूँ एक नए क्वेश्चन एक नए कॉन्सेप्ट के साथ में। Till then keep learning and thank you for watching this video.